आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे restaurant style chicken korma कैसे बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है, जैसा कि आप देख सकते हैं जो ये chicken korma है काफ़ी डिलीशियस बन चुका है और आप ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। आपको सब बोल देंगे तारीफ़ में कि आपने रेस्टोरेंट से ही मंगाया है। This is my guarantee to you. तो आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा एंड तक। यहाँ पे हमने chicken यूज़ किया है वन एंड हाफ़ के जी, डेढ़ किलो ककुर, और इसको वॉश किया है प्रॉपरली। इसको हमें विनेगर और सॉल्ट वाटर में भिगोना है, वो मैं आपको दिखा दूँगी वो स्टेप। फिर यूज़ किया है हमने यहाँ पे अनियंस या गंड पाँच लिए हैं हमने मीडियम साइज़ और इनको रफली चॉप किया है क्योंकि इनका पेस्ट बनाना है। फिर यूज़ किया है हमने बाकी कर्ड या जामदुद वन एंड हाफ कप, डेढ़ कप जामदुद। तो इसके बाद मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है हमने कुकिंग के लिए इस रेसिपी की। और बाकी स्पाइसेस हैं रेड चिली पाउडर या वज़ल मर्चवांगन तीन बड़े चम्मच, थ्री टेबल स्पून। फिर यूज़ किया हमने सॉल्ट, नून। फिर यूज़ किया गरम मसाला पाउडर वन टेबल स्पून, आठ चमचा। फिर यूज़ किया कोरिएंडर पाउडर या दानवल पाउडर एक बड़ी चम्मच। फिर यूज़ किया हमने मेलन सीड्स या चार मग्स दो बड़े चम्मच। फिर कोकोनट पाउडर या खोपरा पाउडर दो बड़े चम्मच। पॉपी सीड्स या खसखस दो बड़े चम्मच। ये सब आपको आराम से मिलेंगे बाज़ार से। जिंजर गार्लिक पेस्ट तीन बड़े चम्मच। फिर हमने ग्रीन कार्डमम निचल यूज़ किया है और टर्मरिक पाउडर या लेदर। तो सबसे पहले जो हमारे पास ये अनियंस हैं इनको हमने रफली चॉप किया है क्योंकि हमें इनको पेस्ट बनाना है मिक्सर ग्राइंडर में। तो हम अनियंस डाल देंगे एक मिक्सर ग्राइंडर में और इसमें हम डाल देंगे पानी थोड़ा सा सिर्फ, ताकि ये पेस्ट बन सके ईजिली। ये देखिए हमने सारे अनियंस का पेस्ट बना दिया है। इस रेसिपी में अनियंस को पेस्ट के फॉर्म में ही कुक करना है। अब हमारे पास जो है बाकी कोकोनट पाउडर, पॉपी सीड्स और मेलन सीड्स हैं, इनको हम भिगो के रखेंगे ताकि बाद में आसानी हो इनको भी पेस्ट बनाने में। इनका भी हमें पेस्ट बनाना है, इसलिए हमने जो इनके दो दो बड़े चम्मच लिए थे उनको हमने पानी डाल दिया है और भिगो के रखेंगे ताकि बाद में इनका पेस्ट बन जाए। तो जो chicken है उसको भी हमने वॉश किया है। वॉश करने के बाद इसमें हम डाल देंगे विनेगर या सिरका एक बड़ी चम्मच, साथ में डाल देंगे आप नमक एक बड़ी चम्मच और फिर पानी से इसको कवर करेंगे। इससे ऐसा होता है कि जब हम विनेगर और सॉल्ट वाटर में chicken को भिगो के रखते हैं, एक तो उसमें सारी स्मेल वगैरह भाग जाती है, दूसरा वो बहुत सॉफ्ट हो जाता है और ईजिली कुक हो जाता है, कम टाइम लेता है कुक होने के लिए। तो आप इसको अच्छे से इसमें रखेगा। अब लेंगे हम मस्टर्ड ऑयल एक पैन में। इस रेसिपी में काफ़ी ऑयल यूज़ होता है और ये ओकेजनली ही बनेगी, so once a while it's okay. इसमें हम डाल देंगे ग्रीन कार्डमम या निच अर्ल पाँच। उसके बाद डाल देंगे हम इसमें जो अनियन का पेस्ट बनाया था। यहाँ पे थोड़ा केयरफुली डालिएगा आप क्योंकि इसमें पानी होता है, छींटे आ सकती हैं आपके ऊपर। सो अब हमें अनियंस को फ्राई करना है। इसमें काफ़ी टाइम लगेगा आपको अनियंस को फ्राई होने में। अनियंस को डालने के बाद थोड़े टाइम बाद आप डाल दीजिएगा जिंजर गार्लिक का पेस्ट तीन बड़े चम्मच और आप फ्राई होने के लिए रख दीजिएगा अनियंस और जिंजर गार्लिक पेस्ट को। ये देखिए कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है। अब ये हाफ डन जब होंगे तब हम इनमें डाल देंगे बाकी स्पाइसेस, लाल मिर्च तीन बड़े चम्मच, फिर डाल देंगे हम इसमें हल्दी आधी छोटी चम्मच, कोरिएंडर पाउडर एक चम्मच, साथ में डाल देंगे हम नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छे से मिक्स करेंगे आप इन स्पाइसेस को। जो गरम मसाला है वो एंड पे जाएगा, वो अभी हमें नहीं डालना है। तो ये स्पाइसेस लेकर अब हम अनियन जो है उनको फ्राई करेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे आपको अनियंस काफ़ी अच्छे से फ्राई होनी चाहिए, तब जाके करी में फ्लेवर आएगा, वरना ये कच्चे रह जाएंगे। तो जब ये और थोड़े से फ्राई हो जाएंगे तो हमारे पास जो दही था कर्ड, उसको हम इस तरीके से विस्क करेंगे, फेंटेंगे और सिर्फ आधी दही ही इसमें डाल देंगे, बाकी आधी हमें लेटर ऑन यूज़ करनी है डालने के लिए। तो हमने दही इसमें डाल दी है और अब इसको अच्छे से प्रॉपरली और फ्राई होने देंगे जब तक तेल पूरा निकल आएगा साइड्स पे। आप लिड कवर करके भी फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिड रिमूव करके कि अनियंस का भी जो साइज़ है वो रिड्यूस हो चुका है करी का और अनियंस प्रॉपरली फ्राई हो चुके हैं। फ्राई होने के बाद हम chicken धो के इसमें डाल देंगे, ऐड कर देंगे। chicken को आपको सेपरेटली फ्राई नहीं करना है, वो इसी में फ्राई हो जाएंगे। जो करी है, स्पाइसेस है, इसी में फ्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए हम जो chicken है वो फ्राई कर रहे हैं और फ्राई होने के बाद इसमें हम डाल देंगे पानी। तो पानी आपको थोड़ा सा ही डालना है ताकि जो ये chicken है ये सॉफ्ट हो जाए। You should not worry, chicken बिल्कुल भी रॉ नहीं रहेगा, ना इसमें स्मेल आएगी ना कुछ, क्योंकि ये पूरा कुक हो जाता है। रेस्टोरेंट्स में chicken को सेपरेटली फ्राई नहीं करते हैं। यहाँ पे आप देखिए जो chicken है वो भी सॉफ्ट हो चुका है और फ्राई हो चुका है और जो करी है उसमें भी तेल ऊपर आ चुका था सारा। तो इस स्टेज पे अब हम डाल देंगे इसमें जो हमने सॉल्ट एडजस्ट करना है वो पहले आप चेक करेंगे, सॉल्ट अगर ठीक होगा तो वो स्किप करेंगे आप। फिर हमने पेस्ट बना दिया है जो हमारे पास पाउडर रखे थे हमने भिगो के, कोकोनट पाउडर, पॉपी सीड्स और मेलन सीड्स, तो वो हम इसमें डाल देंगे पेस्ट बनाकर सारा। और साथ में जो हमने रखा था बाकी कर्ड थोड़ा बचा के वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे। तो ये देखिए अब हम इसको अच्छे से और मिक्स करेंगे। इसीलिए लाल मिर्च जो हमने तीन चम्मच डाल दिए हैं वो ज़्यादा नहीं लगेंगे क्योंकि इसमें दही भी काफ़ी जाता है और बाकी चीज़ें भी। अब आप लिड कवर करेंगे इसको और वेट करेंगे जब तक ये और फर्दर कुक हो जाए और इसमें जो है तेल ऊपर आ जाए। आप इन बिटवीन चेक कर सकते हैं टेस्ट अनियंस का, रॉ टेस्ट नहीं आना चाहिए, कच्चा टेस्ट नहीं आना चाहिए आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं chicken by the look of it लगता है सीधे कि that's cooked, बिल्कुल रॉ नहीं है और वो फ्राई हो चुका है, इसी में मसालों में स्पाइसेस में ही कुक हो चुका है। और एंड पे हम ऐड कर देंगे गरम मसाला। This is a wonder spice जो एंड पे ही ऐड होती है और इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है आपकी किसी भी करी का, रेसिपी का। तो हमने एंड पे डाल दिया गरम मसाला का एक चम्मच, ये देखिए। तो अब इसको फिर हम गार्निश करेंगे फ्रेश कोरिएंडर लीव्स से दानवल, और इसको लिड बंद करेंगे, गैस बंद करेंगे और कुछ देर इसको ऐसे ही ढक के रखेंगे बिफोर सर्विंग आउट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एक रेसिपी है ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है, थोड़ी डिफरेंट है। आप कभी-कभी बना सकते हैं ऑन स्पेशल ओकेजन्स या if you want to cook chicken in a different way. आप ये रेसिपी बनाकर ज़रूर अपना फीडबैक हमें शेयर कीजिएगा।